हेलो बूर्णिंग फ्रेंट्स कैसे हूँ हूप सब बड़ी ओगे वैलकम टू मैं यूट्यूब चैनल यूजिस नेट कॉमर्स मेड इजी यहां पे आपको पेपर वान जर्नल पेपर पेपर टू कॉमर्स का कम्प्लीट स्लेबर्स कवर अप करवाया जा रहा है दिसंबर 23 के लिए अल्रड़ी फ्री पैट चल रहा है जिसमें आपको पेपर वान और टू का कम्प्लीट स्लेबर्स यूइनिट बान से लेके टैंतर कम्प्लीट करवाया जाएगा प्री आफ कॉस्ट प्रीविस एर कोशन्स करवाया जा रही है पीडिएफ नोट्स कम्प्लीट स्लेबर्स के फ्री आफ कॉप्स इंग्लिश और हिंदी लेंगोज में आप अविलेबल है डिली बिसेस पे स्ट्रॉक्टर क्लासे कंड़क्ट होती है करना है कि आपको टैलिग्राम चैनल को जोईन कर लो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जिस पर आपको सारा theoretical content मिल जाएगा और YouTube चैनल पर क्लासे कंड़क्ट होती है जैसे कि आपको पता आज हमाने पेपर बान की क्लासा ICT हमने स्टार्ट की हुई है ताट इस यूनिट नंबर एट information and communication technology सो स्टार्ट करते हैं सेशन जहां से हमने लास्ट सेशन छोड़ा था एप्रोक्स 244 पेज अगे अराउंड यह हमने कर लिया था सारा हां यहां से हमने स्टार्ट नहीं यह डिजिटल इनिशेटिप्स पी हो गये थे हमारे सो बेसिकरी हमने ICT और governance करने है यह तो हां यहां से हमने start करने है आज का जो हमारा topic रहने वाला वो है ICT और governance यह हमारा last topic है इसके बाद कुछ important topic सा वो हम cover up करेंगे देखो जो ICT यानि आपको पता है information और communication technology है वो एक crucial role play करता है जो आपकी governance है उसमे by enabling efficient and affected delivery of public services अब यह होगा क्या देखो ठीक है ICT बहुत अच्छा role play करता है governance में अब यह होता है गासे है सबसे पहले जो आप public को services दे रहे हो उसकी efficient और effective delivery होती है transparency और accountability को enhance करके आप governance में ICT का use कर सकते हो citizen participation को promote कर सकते हो जो आपकी decision making है वो always charter driven होगी यानि यह उसको facilitate करेगा ठीक है so हम यह सारी चीजों को detail में पढ़ने जा रहे है सबसे पहले आती e-government देखो e-government का क्या मतलब है जब government ICT का use करती गया है transform करने के लिए और modernize करने के लिए जितने भी उसके processes है services है जो पहले physical forming किये जाते है तो उसको e-government कहा देते है इसमें like मान के चलो आपके जितने भी administrative task है सरकार के उनकी digitalization हो जाती है जो आपके information systems है उनकी integration हो जाती है और आपको जितने भी आपके country के citizens उनको online services की provision होती है business को online services मिल जाती है और government employees को online services मिल जाती है ठीक है कुछ इसके benefits है वो देखलो सबसे पहले तो देखो जितनी भी अगर आप digitalize करे हो government अपनी administrative task को अपनी services को इससे एक तो efficiency इंप्रूव होगी productivity इंप्रूव होगी क्योंकि अब सारे processes streamlined होंगे और automated way में काम करेंगे जो services की accessibility है जो convenience है citizens के लिए वो enhance हो जाएंगी क्योंकि जब आप online services प्रोवाइड करते हो जैसे e-text filing license applications online accept करना electronic permits देना तो यह चीज़े कहिना कहिज जब automatically होते हैं बहुत अच्छा convenience हो जाता है customers के लिए इनको avail करना यानि citizens के लिए इनको avail करना administrative overheads जो है जो यह सारे आपके reduce हो जाएंगी जिससे सरकार को काफी cost savings होगी transparency बहुत बढ़ जाएगी accountability बहुत अच्छे से होगी यानि आपको पता चल जाएगा किस बंदे ने गलत काम किया है अगर आप online access दे जो government की information का services का to towards citizens again इसके कुछे challenges है सबसे पहले तो जो digital divide exist कर रहा है उसको bridge करना पड़ेगा वो बहुत difficult काम है आपको ensure करना पड़ेगा कि सभी को equitable access मिल रहा है government की services का हर एक citizen के लिए data privacy और security concerns बहुत जादा है उनको आपको manage करना पड़ेगा आपको जो आपके citizens की sensitive information है उसको protect करना पड़ेगा बहुत लोग online जाना ही नहीं चाते यानि वो resist करेंगे to change को और वो digital platforms की adoption government employees के लिए बड़ी एक challenges चाहते है क्योंकि वो उनको ऐसे लगता है कि इनको चलाना जागा difficult है ठीक है जो technical infrastructure है आपका जो interoperability issues है इनको सबको address करना पड़ेगा जो interoperability issues है यह तब आते है जब आप integrate करते हो diverse government systems को databases को ठीक है यह थे कुछ challenges next हमारे पास आती है open government देखो जो open government initiatives है इनका main मुद्धा यही है कि transparency increase की जाए citizens की engagement को increase किया जा सके collaboration उनकी लाई जानी चाहिए governance processes में ICT इसमें बहुत crucial role play करता है एक open government practices को enable करने में अब यह कैसे होगा वो अलग-लग platforms provide करेगा information share करने के लिए public input को solicit किया जाएगा उन public से जो input मिल रहा feedback मिले उसको integrate किया जाएगा collaborations को encourage किया जाएगा government और citizens के बीच में ठीक है कुछ इसके benefits है common benefits है again transparency increase होगी जब open government होगी accountability बढ़ेगी क्योंकि जब चीजे जानी जो government का data budgets और expenditure जब उनकी online publication होगी हर चीज transparent होगी glass की तरह citizens participate करेंगे उनकी engagement बढ़ेगी online platform के थूँ वो अपनी feedback प्रवाइड करेंगे consultations government करेंगे जो आपकी public policies और services है उनकी co-creation होगी through open data initiatives and hack thorns क्याने का मतलब क्या है सरकार कोई भी policy बनाने से पहले पहले citizens से उनकी feedback लेगी उनकी recommendations लेगी उनकी suggestions लेगी फिर दुवार से policies create की जाएंगी सरकार का और citizen का आपस में जो trust है वो enhance होगा government की जो legitimacy है वो enhance होगी क्योंकि citizens को अब decision making में involve किया जा रहा है कुछ इसके challenges है वो देखलो सबसे पहले तो देखो आपको quality, accuracy और reliability जो open government data की है उसकी ensure करनी पड़ेगी यह सबसे बड़ा challenge है देखो अगर आप बिलकुल सही content दोगे बिलकुल data accurate देगो तभी citizens अपने आपको involve करेंगे जो digital divide exists कर रहा है उसको आपको overcome करना पड़ेगा आपको ensure करना पड़ेगा कि जो citizen engagement है वो होनी चाहिए महलब citizens को involve किया जाना चाहिए जैसे मर्जी हो capacity building या जो skills है among government officials उनको आपको बहुत अच्छे से develop करवाना पड़ेगा अगर आप open government practices को effectively conduct करना चाहते हो आपको ऐसे concern जो privacy और security के साथ लेटे ना जो आपको government data जो release करें उनको address करना पड़ेगा ठीक है नेक्स्ट हमारे पास जो आती है वो आती है digital democracy देखो digital democracy का क्या मतलब है साथ और अपने representatives को elect corrects कहने का मतलब elections करो ICT का use करके online सब कुछ physical votes जानने के बता है online सब कुछ करो इसमें आप ICT का use करो उसको digital democracy कहते हैं इसमें सारी online voting systems e-petitions, digital deliberation platforms और social media engagement जितनी है सब कुछ इसके अंदर आजाएगा ठीक है अब इसके benefits क्या है सबसे पहले तो देखो citizens की जो participation है वो बहुत increase हो जाएगी वो अपने engagement को increase करेंगे अपने आपको decision making processes में involve करेंगे अब ये खास करके ये चीज़े उनके लिए फाइदे मन्द है जो barriers को face करते है traditional participation methods में कुछ ऐसे factors होते हैं responsible होते हैं कि traditionally election के time पे कई बंदे अपने आपको involve करी नहीं पाते है ये चीज़ से आपको छुटकारा मिल जाएगा आप information की जो information news और updates आप देना चाहते हो social media के through platform के through बहुत easily disseminate होंगे बहुत जल्दी फैल जाएगे आपको real time में feedback मिलेगी opinion आप track कर सकते हो online service के through polls के through sentiment analysis के through कि मतलब citizens का रुज़ाव किस तरव है political information और resources का अच्छा access मिल जाता है इससे informed citizenry बनती है मतलब like citizens आपके informed होंगे हर बात उनको clearly बता होगी अब कुछ challenges आते हैं देखो सबसे पहले तो वही security और integrity जो digital voting systems किया आपको उसको ensure करना पड़ेगा ताँ जो आप fraud और manipulation को prevent कर सको जो digital divide है उसको address करना पड़ेगा आपको ensure करना पड़ेगा कि digital democracy initiatives में inclusivity हो सबकी जितनी आपकी vast amount of information है यानि दो अब government की sites से या उसको manage करना पड़ेगा आपको जो opinions generate हो रहे हैं online platform के थुरू उनको develop करना पड़ेगा आपको reliability और accuracy जो आपकी online delegation platforms की या social media discussions के उसको ensure करना पड़ेगा यानि citizens को यह नहीं लगना चाहिए कि like कजो अगर आपो social media platform के साथ आपके साथ indulge हो रहे हैं engage हो रहे हैं तो उनको धिहान रखना पड़ेगा next जाता है civil tech देखो civil tech का क्या मदलब जब आप ICT को use करते हो यानि ICT को use किया जाता है by civil society organizations and individuals ता जो वो social और civic issues को address कर सके civic engagement को promote कर सके और जो आपकी government उसको accountable hold कर सके ठीक है so उसे civic tech कहा जाता है इसमें वो सारे platforms और tools आजाते हैं जो citizen की reporting के लिए required है crowd mapping के लिए social activism के लिए और collaborative problems होलने के लिए यानि इकठा रल के problems के solutions find करने के जो जो चीज़े required हो सब कुछ इसमें आजाता है सबसे बहले इसका benefit यह ही है कि citizens को empowerment मिलती है कि वो monitor कर सकते हैं issues को report कर सकते हैं जैसे infrastructure problems जो society में exist कर रही है जो environmental concerns है या जो corruption exist कर रही उसको अच्छे से report किया जा सकता है collaborative problem solving होगी यानि कठे मिलके problems का solution find किया जाएगा online platforms के थूँ ये चीज़ ब्रिक इकठा लाती है citizens को, experts को और government officials को यानि वो मिलके चीज़ों के solutions अच्छे से coordination होगी ठीक है, यानि इवन आप अपनी जो accountability और transparency या उसको strengthen कर सकते हो citizen-led initiatives और data-driven advocacy के थूँ अब again इसके कुछ challenges है सबसे पहले तो देखो accuracy और credibility जो भी citizen generated data और reports है उसकी ensure करना बढ़ा ज़रूरी है आपको civic tech initiatives जो individual projects से भी आगे जाते हैं, उनको sustain करना पड़ेगा, ensure करना पड़ेगा कि उनका long term impact citizens पे पड़े trust को build करना पड़ेगा collaboration लानी पड़ेगी civil society organization, citizens और government agencies के बीच में आपको सारे वो concerns जो privacy और security जो civic tech platforms में involved है या activities उनको address करना पड़ेगा, ठीक है so next कुछ आता है, next आता है आपके जो data driven decision making देखो ICT कई ना कई governments को enable करता है कि वो अच्छे से collect कर सकते हैं, analyze कर सकते हैं visualize कर सकते हैं data को तांचो वो evidence based decision making करें, यानि जितने भी सरकार पैंसले लेगी, वो data driven होगे, data उसका evidence होगा so जब आप आपके पास power हो, जब यानि आप harness कर लेते हो ना power of big data, देखो big data बहुत trends, insights आपको देता है analytics आपको पता चल जाते हैं, आपके बस data visualization tools है, so इन सब का use करके government को गहुत सारे insights मिलते हैं, उनको patterns पता चलते हैं, वो अपनी policy outcomes को अच्छे से evaluate कर सकते हैं जाएगी through data driven insights, यानि जितने data driven insights होंगे, यानि जो आपके information आपके evidence support करेंगे, उससे आपकी efficiency बहुत increase हो जाएगी targeted और evidence based resource allocation होगी, service delivery होगी, मतलब आपको information है, आपको पता है आपके resources कहां पी अच्छे हैं, कहां पे आपने इनको use करना तो इससे आप बहुत अच्छी service delivery दे पाऊगे, जो आपके emerging trends है, या risk rise होने वाले हैं, या जो challenges आप data analytics के थूप जल्दी identify कर सकते हो, आपकी जो monitoring है उसको enhance किया जा सकते है, आप evaluation कर सकते हो government programs की और policies की, ठीक है again इसकी challenges साथ में देखो जो data quality और accuracy है, या आप क्यालो interoperability challenges है जो जब आप integrate करते हो data को from diverse sources और system, उसको आपको address करना पड़ेगा, जब आप capacity और skills है, जो मदलब आपको capacity और skills को build करना पड़ेगा government official के बीच, जो जिनोंने data analysis और interpretations करनी है, आपको privacy और security ensure करनी पड़ेगी fairness है, data driven decision making algorithms में उन सभी को address करना पड़ेगा, ठीक है next मारे पास आती है smart city देखो, जो smart city initiatives है, ये ICT का use करते हैं, data का use करते हैं तान जो quality of life अपने citizens के लिए enhance की जा सके, जैसे आप अपनी urban services इंप्रूव कर सको, sustainable development को promote कर सको, यानि जो आपकी smart city सब कुछ इसके अंदर आ जाता है, ठीक है so, अगर आपको मैं इसके benefits बता हूँ तो सबसे पहले जितनी भी आपकी urban services हैं, वो efficiently और sustainably की जा सकती हैं, जैसे आपकी smart transportation होंगी, energy management अच्छे से होगी, waste management systems बहुत अच्छे से होगी, आप quality of life को improve कर सकते हो citizen centric services के थूँ जैसे smart parking facilities, public wifi और digital healthcare अपकी जो urban planning है जो resource allocation है, वो बड़े enhance हो जागा, क्योंकि आपके पास real time data और analytics अविलेबल होंगे economic growth और invasion होगी through development of digital ecosystem ठीक है, बड़ इसमें कुछ challenges भी आपको उनको address करना पड़ेगा, आपको data privacy और security जो आपके smart city infrastructure और systems यूज़ करने उसकी ensure करना पड़ेगा collaboration और coordination, multiple stakeholders के बीच में ज़रूरी या like government agencies होगी, private sector partners और citizens क्योंकि कोई भी अकेला बंदा सब कुछ carry out नहीं कर सकता जितने भी आपके concerns है related to equity या inclusivity smart city initiatives में आपको इनको address करना पड़ेगा, ताँ जो आप avoid कर पाओ, excerbating existing inequality जितनी inequalities exist करें उनको खतम किया जा सके यानि आपको balance करना पड़ेगा data का use और technology, citizen privacy और consent के साथ, ठीक है next मारे पास आता है cyber security and data privacy, देखो जैसे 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 government increasingly, मतलब जैसे साथ, उनका रुजाव ICT पे यानि उनकी जो reliance है वो increase होती जा रही है governance processes के लिए आपको तब cyber security और data privacy को address करना ensure करना बड़ा crucial है देखो, governments की बहुत ज़रूरत है उनको invest करना पड़ेगा robots cyber security measures में cyber security capacities बिल्ट करने पड़ेगी as a policies और regulations develop करने पड़ेगी ता जो आपका citizen का data वो protected रही अब इसके कुछ benefits हैं वो देख लेते हैं सबसे पहले तो जो भी आपकी citizen sensitive information है यानि sensitive citizen की related information उसकी protection और asset government system जो cyber threat से बचे रहे हैं वो develop करने करने पड़ेगे यानि benefit है ये data privacy और compliance वे जितनी भी आपकी privacy regulations है उनके साथ अच्छा होगा trust और confidence government services और online transaction में बना रहेगा collaboration और information sharing governments के बीच में अच्छे होगी जो सारे आपके cyber security challenges को address करेंगी अब इसमें कुछ challenges आते हैं देखो जैसे जैसे आपके जो cyber threats हैं अब वो rapidly evolve हो रहे हैं सो बहुत नीड है कि आपको continually adapt करनी पड़ेंगी security measures आपको cyber security capacities build करनी पड़ेंगी expertise लाना पड़ेगा government personals के बीच में आपको balance करना पड़ेगा security measures के साथ with the user experience and ease of access के साथ ठीक है आप अच्छे से navigate करोगे जो complexities international cyber security cooperation information sharing में exist करी हैं मतलब जब आप cyber security को use कर रहे हो तो बहुत सारे बंदी involved होंगे government personals होंगे citizens होंगे तो उसको navigate करना उसकी complexities को आपको easy से solve करना पड़ेगा ठीक है तो अगर मैं आपको conclusion में बताऊं तो जो ICT आप बहुत transformative role play कर रहा है governance में क्योंकि वो enable कर रहा है e-government services transparency को foster किया जा रहा है citizen participation encourage की जाते है data driven decision making को facilitate किया जाता है प्रमोट किया जा रहा है innovation public administration में इसके related कुछ challenges में benefits में वो हम सारे अपने देख ले हैं तो आप उनको एक बार कर ले ना हब यहां से हम important topics start करते हैं कुछ देखो एक question आये था जो कहा रहे था short term memory encompasses encoding and short term storage and manipulation ठीक है यह line मैंने आपको पढ़के बताती दीख वो क्या कहा रहे था यानि जो आपकी short term memory यां उसमें encoding भी आ जाती है and short term जो आपकी storage और manipulation भी आ जाती देखो जो short term memory होते हैं यह temporary storage होती है temporary storage कहलो और processing कहलो information की इसमें आप encoding करते हो नई information की और उसको hold करते हो कुछ time period के लिए brief duration के लिए जब तक उसकी manipulation या processing task की हो रही है उस information के basis पे ठीक है अब short term memory की ना limited capacity होते है देखो जो short term memory है उसकी limited capacity होगी इसका मतलब क्या हुआ तो बहुत कम amount की information वो short period के लिए store कर सकते है देखो exact capacity short का memory की वेरी करते है बड़ अगर मैं आपको generally बताऊं तो ये about 7 plus minus 2 items के linear about होते है ठीक है अब कुछ permanent storage devices देखो जो कुछ permanent storage devices जो paper में बहुत बार बुचे का है उनमे pen drive, hard drive और compact disk आ जाती है sending order में आपको बताना है और वो devices सुनाने दिये थे जो उसका correct order था सबसे पहले magnetic tape बनी थी फिर floppy disk आई थी फिर cd room आई थी और add the and dvd आई थी अब जो आपकी magnetic tape है इसे initially use के जाता था data storage और backup के लिए फिर floppy disk आई जो portable storage medium थे जिनकी limited capacity होते जो cd rooms है यह आपके optical storage medium थे जिनकी capacity high थी floppy disk के comparison में और जो dvd आगेन यह optical storage medium थे इवन इनकी उससे भी जो आपकी cd rooms है उससे भी जादा higher capacity थी अब अगर आपको कोई पूछ ले कि जो correct sequence है जो आपके अभी मैंने आपको storage devices बताएं descending order में तो उसको reverse कर दे अब यह descending order इनकी emergence क्या है सबसे recent dvd उससे पहले cd room फिर floppy disk और फिर magnetic tape ठीक है यानि दुनों दरीके से question बहुत बार पूछा गया है समझ के जो dvd थी वो introduce की गई थी cd room के बाद में फिर उसके बार floppy disk का है फिर magnetic tape और सबसे oldest क्या था magnetic tape ठीक है अब जो आपके magnetic storage devices है उनको उसके related question आयता देखो जो dvd, rw और जो आपके external hard drives ये magnetic storage devices होते हैं जो आपके cd, r और flash memories ठीक है ये आपके magnetic storage devices नहीं है यानि इन शौर्ट जो आपके dvd, rw और external hard drive है जस्ट वो ही आपके magnetic storage devices है जो cd, r, ये optical technology और flash memory को यूज करता है जो solid state memory technology पे based है, ठीक है next उनको ने क्या आगा था, जो आपकी magnetic tape है, वो commonly use की जाते है external storage medium के लिए as a external storage medium backup करने के लिए आपके data को ठीक है जो आपकी RAM, random access memory ये example है, internal memory जिसे use किया जाता है, temporary data को store करने के लिए और program instructions को store करने के लिए, ठीक है अब इसके regarding थोड़ी और detail देख लेते हैं यानि जो आपके random access storage devices हैं, ठीक है ये आपको allow करते हैं data को directly assess करने के लिए without having to read through all the data that perceives है, यानि आप जिस data को जाएं, आप directly उसको access कर सकते हो आप पिछला data read करने की सारा ज़रूरत नहीं है अब जो magnetic tape है, ये sequential access storage device है इसका क्या मतलब हुआ, कि जो data पहले वो read करेगा, वो data जो वो सारा sequentially read करेगा अगर आपको कोई data का चाहिए अगर आपको 20th नमबर पर कोई data चाहिए नमबर 1 सा सारा data को read करेगा फिर आपको पता चालेगा, ठीक है और जो आपके hard disk का ये आपके random access storage devices है, pen drive भी अगेन आपके random access storage device है cd rooms, आपके sequential access storage devices होते हैं, ठीक है अब कुछ computer terms है, उनकी description आई थी देखो जो magnetic device ये मैं आपको बता चुका है use की जाती है data achievable purposes के लिए जिसको आप sequentially access करोगे memory cards को digital camera, photo printer और cell phones में use किया जाता है hard disk वो set है, metal disk का जिसको आप spindle पे mount करते हो DVD laser beam technology को use करते है, read और write करने के लिए data को, ठीक है next आपके पास आता है Bluetooth जो Bluetooth है, ये एक short range wireless data transmission protocol है, जो इसको use किया जाता है communication के लिए दो devices के बीच में, जो short distance पे lie कर रहे हैं, यानि ये कई wireless connectivity इनेबल करता है devices के बीच में, जैसे smart phones tablets, computers, speakers या आप कोई भी peripheral कहलो जो आपके Bluetooth technology है, ये allow करते है data का transfer, audio का transfer और किसी भी type के जो आपके information है, डो devices के बीच में, आपको कोई ज़रूरत निया उनको physical cable के साथ attach करने के लिए, आप wirelessly ये सब कुछ conduct कर सकते हो, आगे आती है pixel density क्या है, देखो ये इसका क्या मतलब है, basically जो आपके number of pixels per unit area होते हैं उसको pixel density क्या सकते हैं जिनको typically measure किया जाता है pixels per inch, PPI और pixels per centimeter, PPCM यानि ये represent करती है जो आपकी concentration है pixels की एक display और image में, जितनी higher pixel density होगी, उतनी जो उसका general result होगा, वो sharper यादा detailed display और image होगी, ठीक है जो आपकी JPEG file साँ उनको use किया जाता है, lossy file compression method के लिए, यानि जो JPEG जिसकी fall format, joint photographic experts group, ये इसको widely use किया जाता है, being file format, digital images को store करने के लिए, यानि ये utilize करता है lossy compression algorithm, जो reduce कर देता file का size, कुछ information को remove करके, जो less important होती है, इसके according, ता जो overall जो आपकी perception है image की वो बने रहे, ठीक है even JPGs को use किया जाता है, photographs को store करने के लिए as a reduced file size, देखो सबसे एक primary purpose, जो JPG file format का ये है, कि photographs को store करना, और continuous shown images को store करना, और साथ की साथ, एक acceptable image quality को maintain करना, with reduced file size, जो आपकी lossy compression है, उसको employ किया जाता है, JPG के दवारा, जो allow करती है, significant file size reduction, अगर हम compare करें to lossless compression methods, छीक है, अब next आते है, उन्होंने एक question आय था जो multimedia files है, वो can contain various types of content, वो content देख लो, देखो जो text है, multimedia files जो होती है, उसमे textual information भी होती है, multimedia files में images, photographs भी होती है, videos भी होती है, video content हो गया, even audio content भी होती है, इसी करने में इसको multimedia जा जाता है, अब जो कुछ different types of software, अगर मैं उनके example करूं, जो word processor है, उसकी best example open office, और जो data base है, उसकी example oracle है, ठीक है, यानि अब जो data base होता है, ये collection होती है, जितने भी आपके logically related data है, उसकी, so as मैंने आपको बताई दिया, कि जो data base है, वो organized collection है, data की, एक structured और interconnected based pre-defend relationships और rules में, अब operating system में बताऊं, तो Mac, अब जो operating system होता है, ये वो set of programs है, जो necessary है, आपके जितने भी एक application या specified application के operations आपने carry out करने उसके लिए, so operating system में ये provide करता है necessary, जितने आपके software components है, या services है, जो support करेंगे आपकी applications की execution और आपके computer resources को करेंगे manage, अगर मैं आपको एक और example एक और देखों, आपका जो like, जो network system है, उसकी best example आती है, आपकी emails, operating system के लिए firewall, memory के लिए Mac, और communication के लिए room, ठीक है, अब अगर इनका, जे ये ना question आया था, ठीक है, ये network system, अब इनको नो थोड़ा match करते हैं, देखो इनको पढ़ते हैं, देखो जो network system होता है, ये collection है computers की, और या all devices क्यालो, जो एक दूसरे के साथ connected है और ये resources को share करते हैं, जो email है, वो type operating system की, जिसको apple computers पे use किया जाता है, जो room है, ये एक ऐसी type है memory की, जिसको use किया जाता है, operating system और इसके लावब जितना important data है उसको store करने के लिए, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया, अब आगे आता एक और topic, RFID MICR, OMR, OCR और barcode, देखो जो RFID यानि radio frequency identification systems है, ये radio waves को use करते हैं information को read करने के लिए capture करने के लिए, जो MICR magnetic in character recognition characters है, ये बहुत easy है forge करने के लिए, जिनको return over नहीं किया जा सकता ठीक है, जो OMR है optical mark recognition, ये marks आपके read करते हैं, जो एक pencil भी है, या pencil लिखे होते हैं आपने specific places के लिए, ठीक है मदलब जो होगा, आप, मदलब OMR sheet आपके होते हैं, पेपर में लाएक आप सब्दल समाग करते हैं, जो आप answer करते हो वो उसको recognize कर लेता है, जो OCR है, इसे optimal character recognition करते हैं, ये text को scan करता है फिर उसको computer readable format में convert कर देता है, फिर आते हैं barcords जिनको forge किया जासता है, जिनको damage भी किया जा सकता है, ठीक है अगर मैं आपको कुछ additional notes इनके बारे में बताऊं, तो जो आपके network systems है इनको आप use कर सकते हो, बहुत अलग है, purposes के लिए जैसे file sharing printing, communication, so यह wired भी हो सकते है, wireless भी हो सकते है email बहुत convenient भी है messages को send करने के लिए दूसरे बंदों को इसको use किया जाता है, personal और business purposes दोनों के लिए firewalls बहुत important है, computer को protect करने के लिए from unauthorized access यह इनको आप configure भी कर सकते है तांजो आप block कर सको, कुछ type का traffic है और allow कर सको कुछ users को जो आपके computer का जिनको access मिल सके Mac बहुत popular operating system है जिसको जाना इसी कारण जाता है क्योंकि बहुत easy to use है, इसकी stability बहुत अच्छी है, millions of people इसको around the world use कर रहे हैं जो ROM है, यह एक ऐसी time-pair memory की जिसको use किया जाता है, operating system को store करने के लिए, और यहाँ जितना important data है उसको, यह basically read only होता है, आप इसको write नहीं कर सकते हैं इसका मतलब क्या है, इसको change नहीं किया जासा है और rates नहीं किया जा सकता है, ठीक है so next जाती है utilities जो उसकी example antivirus है, ठीक है so यहाँ पे हम करते हैं आज का session complete, अगर कोई doubt हुआ ता आप पूछ सकते हो rest इसकी PDF English and Hindi Language आपको Telegram चैनल पे बिल जाएगी, ensure दोने channels को like, subscribe, share कर दो, so करते हैं आज का session mind app, कल मिलते हैं, with a new session, with a new set of topics, good afternoon have a nice day ahead